Hello student, very good afternoon to all of you. आज हम लोगों ने 10 बजे की क्लासेस कंप्लीट कर ली है और इसके बाद आज उसी क्लास का एमसीक्यू हम करने वाले हैं। तो जैसा आप सभी को पता है कि कुछ इस तरीके से सिलेबस आपके एप्लीकेशन पे मिल जाते हैं और इस एप्लीकेशन पे जो हम लोग पढ़ रहे हैं ह्यूमन डेवलपमेंट और इसके फैमिली स्टडी को पढ़ रहे हैं, जिसमें पाँच छः टॉपिक्स आप लोगों ने प्रॉपर वे में कंप्लीट कर लिया है, जिसका लास्ट टॉपिक हम लोगों ने आज शुरू किया है जीवन का विकास, जिसमें आप कई सारे डेवलपमेंट के स्टेजेस को पढ़ते हैं और इसको समझते हैं। ठीक है, इसी के क्वेश्चंस को हम आज यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं। इसके क्वेश्चन को हम लोग अभी नेक्स्ट में करेंगे। बेसिकली प्री नेटल और ये वाले डेवलपमेंट के स्टेजेस को करते हैं। एक बार देख लेते हैं क्वेश्चंस किसमें ऐड हो चुके हैं। थर्टी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। ठीक है, इसमें आपने ये वाले क्वेश्चंस आप लोगों ने थर्टीन क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया था, राइट। आज जीवन काल के विकास वाले में जो क्वेश्चंस ऐड है इनको हम लोग सॉल्व करेंगे, जो पूरा तीस क्वेश्चन होगा। तो सभी लोग जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए और यहाँ पर एक बार इसको रीचेक कर लेते हैं पूरा। हाँ ठीक है, थर्टी क्वेश्चन है, इसको हम लोग आज सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए फटाफट से। प्रियंका यादव जी, मीता राम, Mohini Kumari, Neelam Yadav, Neeraj Rai, Priyanka, very good afternoon सभी को। चलिए सभी लोग जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्लासेस और लाइक और शेयर कर दीजिए और सभी लोग बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। ठीक है, स्टार्ट करा जाए आज के क्वेश्चन को। एक चीज क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम बेसिकली कुछ चीजों को समझ लेते हैं, ज्यादा इजी होगा। ठीक है, कि ये जो क्वेश्चन है कहाँ पे आपको बेनिफिशियल होगा, इसको पढ़ना किस तरीके से आपको पढ़ना है और डायमेंशन क्या होने वाला है, काफी कुछ चीजें हैं। तो थोड़ा सा अगर हम बात कर लें तो आप पढ़ते हो जन्म की अवस्था, यानी कि बच्चे की जन्म की अवस्था, बच्चे के जन्म के बारे में जब पढ़ते हो तो जन्म में कई सारी शब्दावली आती है, जैसे प्री नेटल क्या होता है, न्यू नेटल क्या होता है, पोस्ट नेटल क्या होता है, पोस्ट नहीं न्यू नेटल कह सकते हो उसको। तो प्री नेटल न्यू नेटल में काफी कंफ्यूज होते हो आप लोग। उसके बाद और भी शब्दावलियां होती है, पोस्ट नेटल क्या होता है, और इस तरीके से काफी इसमें आ जाता है पोस्ट नेटल, नियोनेटल और नियोनेट, पार्ट्यूनेट क्या होता है। तो ये कुछ ऐसी शब्दावली है जिससे हमेशा बच्चे क्या करते हैं, थोड़ा कंफ्यूज होते रहते हैं। तो आज के जो क्वेश्चन है, आंसर भी आने लगे भाई, अभी आंसर क्वेश्चन तो हमने हाइड कर दिया। चलो, तो ये सारी चीजें यहाँ पे जान पाओगे। दूसरी चीज, जितने भी पीवाईक्यू आपके आए हुए हैं सब इसमें एनरोल्ड हो जाएंगे। एक एक क्वेश्चन पांच पांच छह छह बार आपसे पूछा गया है अलग अलग एग्जाम में। उसके बाद कुछ न्यू क्वेश्चन भी इसमें शामिल है जिसको समझ पाएंगे। कुछ कीवर्ड्स हैं, इसको हम जानेंगे। कीवर्ड्स है, कीवर्ड है, इसको हम समझेंगे किस तरीके से क्या होता है। जैसे एक एग्जांपल ले लें तो जनरली आप पढ़ते हो जर्म लेयर, जर्म लेयर पढ़ते हो तो जर्म लेयर में आप तीन लेयर्स के बारे में पढ़ते हो, ठीक है। कौन कौन से? एक्टोडर्म पढ़ते हो, एक्टो पढ़ते हो, मीजो पढ़ते हो, मीजो पढ़ते हो और इंडोडर्म पढ़ते हो, ठीक है, इंडोडर्म पढ़ते हो। इस तरीके से आप जर्म लेयर पढ़ते हो। जैसे कि बच्चे सभी जानते हो कि स्टार्टिंग में दो ही लेयर डेवलप हो रहा होता है बच्चे के बनने टाइम में, है ना, एक्स, एक्सो या फिर एक्टो लेयर और इंडो लेयर, यानी कि आंतरिक और बाह्य परत। बीच की जो परत है ना वो बाद में बनना स्टार्ट होता है, सभी ने पढ़ा होगा। इस तरीके से ये वाला जो बीच का लेयर है ये आने वाले टाइम में यानी कुछ दिन के बाद जनरेट होना स्टार्ट होता है। तो ये तो जर्म लेयर की बात होगी जो जन्म लेने के समय बच्चे का डेवलप होता है। दूसरी बात आती है, इसी से संबंधित एक टर्मिनोलॉजी आती है जब आप पढ़ते हो मानव शरीर का विकास, मानव शरीर का विकास, ठीक है। इसमें भी सेम चीजें, नाम वैसे ही होता है, बस मॉर्फिक लग जाता है। जैसे मे, मेसोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, ठीक है, मेसोमॉर्फिक हो गया, एक्टोमॉर्फिक हो गया, एक्टोमॉर्फिक हो गया, एक्टोमॉर्फिक, ठीक है। इस तरीके से तीन आ जाता है। और एक आ जाता है इंडोमॉर्फिक, इंडोमॉर्फिक हो गया, इंडोमॉर्फिक हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से पढ़ते हो ये वाले टर्मिनोलॉजी भी आप लोग पढ़ते हो। तो इसका फिगर के साथ हम लोग लास्ट में देख लेंगे। जैसे आप जर्म लेयर पढ़ते हो ना, सीधे आपको ह्यूमन डेवलपमेंट और एक इंडोमॉर्फिक के बारे में आपसे ugc net पे पूछा भी था क्वेश्चन। तो कुछ इस तरीके से हम लोग प्रिपरेशन करेंगे कि एक दूसरे को कोरिलेट करके याद करने की कोशिश करेंगे कीवर्ड्स के माध्यम से। सेकेंडली, कुछ आज के सेशन में आपको क्या क्या तैयार होगा, इससे संबंधित जितनी भी शब्दावली है, पीवाईक्यू, सभी के सभी पीवाईक्यू शामिल होंगे इसी तीस क्वेश्चन में, क्योंकि बार बार घुमा फिरा के एक ही चीज आपसे पूछा गया है। न्यू क्वेश्चंस कुछ यहाँ पे जनरेट किए गए हैं वो भी शामिल होंगे और कुछ कीवर्ड्स के बारे में हम लोग जानेंगे। तो इस तरीके से पूरा इसको बनाया गया है। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। शैशवावस्था का सबसे महत्वपूर्ण समायोजन होता है।
Mesomorphic, ectomorphic, mesomorphic, endomorphic is right Priyanka, बिल्कुल सही। ठीक है, चलिए आंसर कर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने फर्स्ट, और फर्स्ट का राइट आंसर क्या होगा? शैशवावस्था का सबसे महत्वपूर्ण समायोजन है। समायोजन कैसे असिमिलेट कर रहा होता है बच्चे को, ये आपको जानना है। तापमान परिवर्तन, श्वास लेना, चूसना व निगलना, ये तीनों की तीनों प्रवृत्ति होती है। जो बच्चा जब जन्म लेता है तो वो शुरू में देखो, जब वो गर्भ में होता है तब वो किससे, उसका जो आहार है वो कैसे, आहार नाल के द्वारा, ठीक है, यानी कि नाभि नाल के द्वारा जुड़ा होता है, और आप कह सकते हो कि उसी के द्वारा आपका पूरा का पूरा बच्चा भोजन पोषण को ले रहा होता है। याद रखना, उस समय बच्चा भोजन का अवशोषण कर रहा होता है, न कि डाइजेशन कर रहा होता है। ठीक है, ये बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने पढ़ा है अवशोषण और डाइजेशन दोनों अलग अलग टर्मिनोलॉजी होती है। अवशोषण की प्रक्रिया में हम स्मॉलेस्ट मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं बॉडी में। फॉर एग्जाम्पल वाटर है, वाटर के स्मॉलेस्ट मॉलिक्यूल ऑलरेडी बना हुआ है, और स्मॉलेस्ट मॉलिक्यूल वाटर को हमारी बॉडी कैसे एब्जॉर्ब करती है, कहां पर? स्मॉल इंटेस्टाइन में नहीं, लार्ज इंटेस्टाइन का मात्र एक काम होता है, मतलब वो एक चीज को अवशोषित करती है, वो होता है वाटर। बाकी सभी के सभी का डाइजेशन और आप कह सकते हो अवशोषण की प्रक्रिया स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है। लेकिन बच्चा जब जन्म लेता है, जन्म लेने से पहले, ठीक है, जन्म लेने से पहले वो अवशोषण की प्रक्रिया कर रहा होता है, और जब वो जन्म लेता है तो बाहरी वातावरण से सबसे पहले तो टेम्परेचर से, एनवायरनमेंट से समायोजन स्थापित करेगा। उसके बाद क्या करेगा, उसके बाद अभी तक वो अवशोषण की प्रक्रिया के द्वारा भोजन को ग्रहण कर रहा था, लेकिन अब क्या करेगा, अब उसको आहार दिया जाएगा, दूध पिलाया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है जानना। तो श्वास लेना, गर्भ में था, श्वसन प्रक्रिया उसकी अलग तरीके से थी, बाहर आया ऑक्सीजन उसको डायरेक्ट मोड में मिल रहा है, नाक से श्वसन लेना, मुंह से श्वसन लेना स्टार्ट कर दिया, तो ये सारी प्रक्रिया यहाँ पर शामिल हो जाती है। ठीक है, I hope आपको ये पॉइंट पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। जन्म के पश्चात नवजात शिशु का प्रथम सप्ताह में वजन कम हो जाता है क्योंकि, क्यों कम होता है? आंसर क्या हो जाएगा? Neetu Verma ji very good afternoon. चलिए जल्दी से आंसर करेंगे। पूजा सिंह गुड आफ्टरनून सभी को, सभी लोग very good afternoon. Manisha Yadav, Rahul Singh सभी को very good afternoon. Neeraj Rai, चलिए आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सेकंड, जन्म के पश्चात नवजात शिशु का प्रथम सप्ताह में वजन कम हो जाता है क्योंकि बच्चा जन्म लेता है क्योंकि असिमिलेट कर रहा होता है, अब वो सामंजस्य स्थापित कर रहा होता है। ठीक है, और दो चीजें याद रखना, सामंजस्य स्थापित करने की जो प्रक्रिया है ना, वो कह सकते हो दो तरीके की होती है, एक होता है एडॉप्टेशन, एक होता है असिमिलेशन। दोनों में बेसिक सा डिफरेंस होता है। एडॉप्टेशन मतलब हमने किसी चीज को एडॉप्ट कर लिया, असिमिलेशन का मतलब होता है असिमिलेट करने की कोशिश, यानी कि धीरे धीरे उस प्रक्रिया को हम धीरे धीरे एक्वायर कर रहे होते हैं। बच्चा जब बाहर आता है एनवायरनमेंट में तो वो बाहरी वातावरण से एडॉप्ट नहीं करता, असिमिलेट करने की कोशिश कर रहा होता है। उसके सभी जो एनवायरनमेंट होते हैं वो चेंज हो गए होते हैं, उसकी प्रक्रियाएं, बहुत सारी प्रक्रियाएं चेंज हो गई होती हैं, तो उस कंडीशन में उसके बॉडी ऑर्गन्स क्या है ना एक्टिव होते हैं और जिसकी वजह से वो ज्यादा कंपेरिजन में ज्यादा काम कर रहे होते हैं जब वो बच्चा अंदर होता है। इसलिए उस समय में जैसे जन्म लेता है बच्चे का वेट ज्यादा बढ़ेगा नहीं, लेकिन दो महीने तक बच्चे की जो वृद्धि होती है यानी कि लंबाई वो ज्यादा होना स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो जन्म लेने के पश्चात नवजात शिशु का प्रथम सप्ताह में वजन कम होना, उसे पर्याप्त भोजन नहीं मिलना, ऐसा होता है नहीं। आप बोलोगे ये वाला तो गलत हो जाएगा क्योंकि अभी अभी एक्सप्लेनेशन हो गया है। वह बाह्य वातावरण के साथ क्या कर रहा है, सामंजस्य स्थापित कर रहा है। वह ज्यादा समय सोता है, सोने की वजह से नहीं होगा, सोता है is right, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये रॉन्ग है। ठीक है, उसके स्वास्थ्य की देखभाल पर्याप्त हो जाती है इसलिए उसका वजन कम होता है, नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। देखभाल होती है ये अच्छी बात है, लेकिन इसकी वजह से ये क्वेश्चन नहीं है तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। नवजात के भोजन में जोड़ा गया भोजन क्या कहलाता है? बीकोस्ट, बेमीन, मृद भोजन, बिस्किट, क्या कहलाता है? आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने थर्ड। चलिए थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही जवाब बीकोस्ट, बेमीन, मृद भोजन, बिस्किट। मृद भोजन क्या होता है? कई बार ना आपसे एग्जाम में भोजन के बारे में कुछ शब्दावली पूछी गई है भोजन के बारे में। एक होता है आपका ठोस आहार, ठोस आहार, एक होता है तरल आहार। तरल को भी दो भागों में पूछा गया है आपसे एग्जाम में। एक होता है पूर्ण तरल आहार, पूर्ण तरल आहार, और एक होता है सामान्य तरल आहार। तरल आहार, पूर्ण तरल आहार का मतलब क्या होता है? जो ट्रांसपेरेंट हो, जिसमें कोई भी चीज मिक्सअप ना हो। और तरल आहार में जैसे दाल का पानी आ गया, आपसे पूछा भी गया एग्जाम में, नारियल पानी आ गया, पोषक मिल रहा है आपको, पोषक पदार्थ मिल रहा है। तो पूर्ण तरल आहार में क्या होता है? लिक्विड पदार्थ आप देते हो, ठीक है, लिक्विड दे रहे होते हो इस समय। अब एक चीज याद रखना, एक शब्द अगर जुड़ जाए तरल और दूसरे तरफ, तरफ जुड़ जाए तरल भोज्य पदार्थ, तरल पोषक पदार्थ, पोषक या भोज्य पदार्थ, अगर ऐसा आ जाए तो आप क्या दोगे बच्चों को? छोटे बच्चों को तरल पोषक पदार्थ दोगे ना, तरल थोड़ी दोगे। तरल का मतलब हो गया वैसा कोई भी लिक्विड, जैसे पानी ले लो, पानी में क्या है, ज्यादा अब कुछ भी मिलता नहीं, पोषक पदार्थ जीरो होता है, यानी जीरो कैलोरी पाया जाता है वाटर में, ठीक है।
तो इसलिए तरल का मतलब हो जाएगा जो ट्रांसपेरेंट हो, जो एक ग्लास में रखो तो उसके बाहर के परिदृश्य को आप देख पाओ, ट्रांसपेरेंसी हो उसमें। लेकिन जब तरल पोषक पदार्थ की बात करते हो, जैसे दाल का पानी हो गया या फिर नारियल का पानी हो गया या किसी भी फ्रूट का जूस हो गया, ये सब किसके अंतर्गत आएगा? यहाँ पर इसके अंतर्गत आता है। बिकॉज इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिकॉज जो भी फर्स्ट टाइम बच्चे के भोज्य पदार्थ में कोई ठोस पदार्थ जोड़ा जाता है, जैसे कि एप्पल को बॉईल करके काफी लोग खिलाते हैं बच्चे को, है ना, तो इस तरीके का आहार आ जाता है इसके अंतर्गत। ठीक है, नेक्स्ट आएंगे, शिशु भार में अधिकांश भार में वृद्धि से बढ़ता है। शिशु भार में अधिकांश भार किसमें वृद्धि से बढ़ता है? क्या चीज बड़ा हो रहा होता है तो बढ़ता है? हड्डियों के वजह से, मांसपेशी के वजह से, वसा के वजह से या फिर त्वचा के वजह से? आंसर क्या हो जाएगा? Good afternoon Payal, Payal ji, very good afternoon. चलिए आंसर करेंगे। देखो कुछ ऑप्शन में ना बी वाले ऑप्शन, सी वाले ऑप्शन हो सकता है कुछ भी ऐसे, जैसे मैं भी क्वेश्चन कभी बनाती हूँ ना नया, तो कुछ भी जो माइंड में उस समय आ रहा होता है जिसका हो सकता है मीनिंगलेस वो वर्ड्स हो वो, लेकिन उससे अटैच्ड हो। जैसे कि मान लो अगर मुझे नियोनेट पढ़ाना है, सपोज दैट एग्जाम्पल समझना, मैं ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि हर एक ऑप्शन का मीनिंग जरूरी नहीं कि कुछ होता हो, ठीक है, वैसे देख लेंगे। तो वहां पर क्या होता है ना कि जैसे नियोनेट है तो नियोनेट की जगह सीओनेट भी कर दो। सीओनेट क्या होता है? कुछ नहीं होता है, लेकिन आप उसको कंफ्यूज करने के लिए ना, बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए कभी-कभी रिलेटेड शब्दावली हम यूज करते हैं, हम नहीं कमीशन भी यूज करते हैं, जिसका अर्थ कोई जरूरी नहीं कि कुछ होगा ही, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा आप सभी लोग। आंसर क्या हो जाएगा? मांसपेशी। शिशु भार में आज ही हम लोगों ने सुबह दस बजे की क्लासेस में आपको पढ़ाया था कि बच्चों में, शिशु में भार में अधिकांश जो वृद्धि होती है वो वसा के कारण होती है, क्योंकि उस समय बच्चे के शरीर में और किसी वजह से नहीं, उसकी हड्डियां और मांसपेशी दोनों लचीली होती है, फ्लेक्सिबल होती है भाई, ठीक है। वसा के वजह से जो मांसपेशियां होती है वो हैवी होने स्टार्ट हो जाती है। मांसपेशी यूं ही हैवी नहीं होगा, जब तक स्टार्च उस पर एब्जॉर्ब नहीं करेगा, वसा उस पर जमेगा नहीं तब तक, ठीक है। आज ही की क्लास में आप लोगों ने पढ़ा है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका वसा, यहाँ पे राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, नवजात को हीमोलाइटिस रोग किसके कारण होता है? जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने फाइव, फाइव का आंसर करना है। सभी लोग भाई लाइक और शेयर तो कर दीजिए, बाकी लोग कहाँ हैं? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे सभी लोग। चलिए, डेली हम लोग बारह बजे दोपहर में जुड़ेंगे क्वेश्चन आंसर सीरीज के साथ। आपका जब तक एग्जाम नहीं हो जाता तब तक बारह बजे डेली हमारा ऑफ, मतलब बारह, सवा बारह या साढ़े बारह के आसपास आपको क्लासेस ये प्रैक्टिस सेट मिलेगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर है आपके सामने फाइव, फाइव का आंसर करेंगे सभी लोग। नवजात को हीमो हीमोलाइटिस रोग किस कारण की, के वजह से होता है?
आर एच असंगता, आर एच असंगता जब हम लोग क्लास पढ़ रहे थे तब हमने बताया था कि R H positive R H negative, जब इसमें दोनों में कोई भी डिसबैलेंस हो जाता है, जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे ए ए ग्रुप हो, किसी का ब्लड ग्रुप ए हो, ए पॉजिटिव हो, ए पॉजिटिव का मतलब है कि उसमें आर एच प्रेजेंस नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जब इसमें असंगता होती है तब बच्चे को हीमोलाइटिक नामक रोग होता है, इसके असंगता यानी डिसबैलेंस के वजह से ये प्रॉब्लम आती है। हीमोग्लोबिन की कमी से नहीं होगा, इसके वजह से तो आपका एनीमिया और सारी चीजें होंगी। ए बी ओ असंगता इसके वजह से नहीं होगा, ए बी ब्लड ग्रुप की इंडिकेट कर रहे हैं कि ए ब्लड हो, ओ बी हो, या फिर ए बी हो, या फिर ओ हो, तो इसके असंगता के कारण नहीं होता है, आर एच प्रेजेंस के कारण या उसके न होने के कारण होता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कौन सा, आर एच असंगता, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर है सिक्स आपके सामने। जन्म से आठ से बारह माह के बच्चे की विकास अवधि को कहते हैं, किस नाम से कहते हैं, क्या बताते हैं? Urmi Yadav ji, very good afternoon. Answer करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है सिक्स आपके सामने, सिक्स का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या होगा? बारह माह की अवस्था की बात की जा रही है। सभी लोग क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर मेंशन करेंगे। अब यहाँ पर देखो काफी कुछ है, बहुत क्लियर है। जन्म से आठ से बारह माह के बच्चे का विकास की अवधि क्या कहलाएगी? शैशव अवस्था कहलाएगी, ठीक है। पीयर ग्रुप कब होता है? जब स्टार्टिंग में बच्चा कनेक्ट होता है बच्चों से, यानी प्री या कह सकते हो अर्ली चाइल्डहुड स्टेज होता है, पीयर अवस्था जिसको हम कहते हैं, ठीक है। टीन एज, टीन एज ये तीन नहीं होगा, टीन होगा, ट है ये, ठीक है। टीन एज आप सभी को पता होगा, किशोरावस्था के प्रारंभिक चरण, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपने यहाँ पर समझ लिया होगा। यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा, जो कि अगर हम देखें ना, हरलॉक महोदय ने चौदह महीने से लेकर, अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो फोर्टीन, फोर्टीन माने फोर्टीन डेज, फोर्टीन डेज से लेकर और टू वर्ष, दो वर्ष की अवस्था को हरलॉक ने, हरलॉक ने एलिजाबेथ हरलॉक, इन्होंने शैशव अवस्था के रूप में, शैशव अवस्था के रूप में बताया है, ठीक है। कई बार एग्जाम में क्या होता है ना कि आपको कंफ्यूज करने के लिए ये चौदह दिन से दो वर्ष न लिख के ये भी आ जाएगा कि हरलॉक के अनुसार कौन सा शैशव अवस्था का एज है, तो जीरो से दो वर्ष भी लिखा होगा, तो उस कंडीशन में आपको देखना होगा कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन क्या सही होगा। कई सारे आपके जो बुक्स है ना, बच्चे मैसेज करते हैं कि ये गलत है, बुक में गलत दिया, गलत नहीं होता है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सही होता है वो चीज, ठीक है। बस ये चीज आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
क्वेश्चन है, एक साल के बच्चे की विशेषता क्या है? परिवर्तन का समय है, ठोस आहार ग्रहण करने एवं संवेगों से परिचय का समय है, मल मूत्र नियंत्रण की अवस्था, यहाँ पे मल मूत्र नियंत्रण की अवस्था होगी, इसको सही कर लेना, मल मूत्र नियंत्रण की अवस्था का समय, उपयुक्त सभी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, चलिए आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट आपके सामने, एक साल के बच्चे की विशेषता क्या है? तो यहाँ पर याद रखना है कि परिवर्तन का समय होता है, क्योंकि एक साल में बच्चा समाज में बहुत परिवर्तन कर रहा होता है। ये जो परिवर्तन है कई तरीके का परिवर्तन हो रहा होता है। इसमें शारीरिक विकास हो रही होती है बच्चे की, तीव्र गति से हो रही होती है, क्योंकि दो वर्ष की अवस्था में बच्चे का शरीर का विकास जो है वो प्रति माह एवरेज की बात करें तो दो से तीन इंच प्रति माह हो रहा होता है। ठीक है, तो या तो गर्भावस्था का जो तीसरा चरण था ना, जो हमने बात की थी, उसमें तेजी से विकास होता है, या फिर दूसरा अगर सबसे तेजी से विकास कहीं हो रहा होता है तो वो शारीरिक विकास जीरो से दो वर्ष की आयु में तीव्र गति से हो रही होती है। औसत की बात कर लें प्रति माह की, तो औसत जो होता है दो से तीन इंच प्रति माह का बच्चा लंबाई उसकी बढ़ रही होती है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो ठोस आहार ग्रहण करना भी उस समय प्रारंभ करा दिया जाता है, क्योंकि छह महीने से ज्यादा का बच्चा हो गया है। ठीक है, उसके बाद मलमूत्र नियंत्रण की अवस्था होती है, तो ये सभी के सभी क्या हो जाएंगे, यहाँ पर सही हो जाएंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर है एट, नवजात शिशु के आकलन हेतु अपगार मापनी में दो कर प्राप्तांक दिए गए हैं, जिसे प्राप्तांक किसके लिए दिया जाता है? हृदय की गति प्रति मिनट हंड्रेड से एक सौ चालीस धड़कने हो, इसके लिए दिया जाता है। पता है आपको कि जब बच्चा जन्म लेता है तो अपगार स्केल पे क्या होता है कि इस पे कुछ मापनी है जिसमें जीरो से जीरो वन टू इस तरीके से तीन कॉलम दिया होता है, एक अति खराब, एक मध्यम और एक अच्छा वाला कंडीशन होता है। पढ़ चुके हो आप लोग, याद आ रहा होगा सारी चीज जो बच्चे एप्लीकेशन पे ज्वाइन है। ठीक है, वहां पे हमने बोला था कि जब बच्चा नीला रंग का होता है इसका मतलब है खराब है, उसका स्वास्थ्य सही नहीं होगा। अगर पिंक है लेकिन ब्लू ब्लू डॉट है तो भी उसको खराब माना जाता है, और पूरा बच्चा पिंक है, अब ये नहीं काला इंसान है तो उसका बच्चा पिंक नहीं हो जाएगा, ठीक है, मतलब ओरिजिनल जो होगा कलर उसमें है तो ठीक है। क्लियर, आगे बढ़े। निम्न परावर्तक प्रतिक्रिया के लिए सुदृढ़ श्वसन तथा रुंधन के लिए, मतलब रोने के लिए, देखो परावर्तन की प्रक्रिया इसमें शामिल नहीं होगी, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर ए, सी और डी होना चाहिए। ए ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसको मैं छोटा कर दूं ना ताकि आपको एक जगह दिख जाए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखो अपगार स्केल पे हृदय की गति हम मापते हैं, श्वसन क्रिया देखते हैं, अगर बच्चा रो रहा है तो उसकी रोना ऐसा नहीं कि रोता है कि उसको अच्छा नहीं लग रहा है बाहर आके, वो रोता है इसलिए क्योंकि उसकी श्वसन क्रिया उसी से स्टार्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देह गुलाबी तथा बाह पैर गुलाबी यानी शरीर गुलाबी होता है, ये तीनों तो ए सी और डी यहाँ पर तीनों सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, ए ऑप्शन करेक्ट। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पे आते हैं। नवजात शिशु के कपड़ों के लिए रैगनर बाजू सबसे अच्छी मानी जाती है क्योंकि, अब देखो यहाँ पर मानी जाती है, क्यों मानी जाती है ये आपको बताना है। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने नाइन। नवजात शिशु, कोई बच्चा जन्म लिया है उसके कपड़े के लिए रेगुलर बाजू, आपसे पूछा जाए कि कौन सा बाजू अच्छी होनी चाहिए, रेगुलर बाजू, ठीक है। एक बात और यहाँ पे रखना, नवजात शिशु के लिए सूती कपड़ा काफी उपयोगी होता है, लेकिन अगर सूती कपड़े में भी देखोगे ना तो पुराना सूती कपड़ा उसे पहनाना चाहिए जो कि बिना माड़ दिए हो, ठीक है, बिना माड़ दिए हो, माड़ दिया होना चाहिए, क्योंकि माड़ अगर रहेगा ना तो उसकी स्किन क्योंकि सॉफ्ट होता है तो वो काफी स्क्रैचेस आने का डर होता है, लेकिन अगर सूती कपड़ा होगा तो सॉफ्ट हो जाता है, काफी हल्का होता है, तो बच्चे के लिए काफी आरामदेह होता है और उसमें वो पसीने को, वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेबिलिटी भी कॉटन में होती है। नेचुरल फाइबर है, कोई रिएक्शन का डर नहीं होता, कृत्रिम होता है तो रिएक्शन का डर भी हो सकता था, ठीक है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट भी आपको याद रखने हैं। शिशु को पहनाने में आसानी होती है, अधिक भारी होता है जिससे बच्चे के सर में स्थायित्व, सर को स्थायित्व प्रदान करता है, दोनों सही है, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाइन का ए बिल्कुल सही। पायल चौधरी जी, मनीषा यादव, सभी का राइट आंसर आ रहा है। पूजा सिंह, चलिए देवेश जी, मोहिनी, सभी का राइट आंसर है। Rahul, Urmi Yadav, Meeta Ram, Akanksha Singh, very good, nine का ए, सभी का राइट आंसर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट। जन्म के समय नवजात शिशु रोता है, क्यों रोता है बताना है आपको, जल्दी से बता दो, एकदम हलवा वाला क्वेश्चन है ये, फटाफट से कर लोगे सभी लोग। चलिए जल्दी से आंसर कर दीजिए सभी लोग। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने टेन, टेन का राइट आंसर क्या होगा? जन्म के समय नवजात शिशु रोता है, क्यों रोता है? आंसर क्या हो जाएगा? रक्त प्रवाह उत्तेजित होता है इसलिए वो रो रहा होता है, नहीं, ब्लड सर्कुलेशन की वजह से नहीं रो रहा होता। श्वसन क्रिया आरंभ होती है, होता है, वह भूखा होता है इसलिए रो रहा होता है, या फिर उसे दर्द हो रहा होता है, ये भाई उसकी श्वसन क्रिया प्रारंभ होती है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा B option is right, very good, बहुत बढ़िया, सभी का बी आंसर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पे। वृद्धि और विकास की प्रक्रिया बच्चों में होती है, कैसे होती है? जटिल से सरल की ओर, सरल से जटिल की ओर, सरल से सहजता की ओर, या फिर नीचे से ऊपर की ओर। विकास या वृद्धि किस तरीके से हो रही होती है? आंसर करेंगे सभी लोग।
नीतू वर्मा कह रही है मैम जल्दी जल्दी करें। नीतू जी समझना भी जरूरी है, कॉन्सेप्ट याद रखना जरूरी है, अदरवाइज तो क्वेश्चन आंसर तो आपको एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगा, है ना। वहां पे तो आप जाके क्वेश्चन आंसर दिया है कर लो, लेकिन कॉन्सेप्ट जानना जरूरी है, क्योंकि जरूरी नहीं कि जो क्वेश्चन आए हैं वही क्वेश्चन आएंगे, उसी कॉन्टेस्ट में क्वेश्चन आपको अलग वे में देखने को मिलेगा, ठीक है। आप देखिएगा जब आंसर क्वेश्चन आएगा ना, वहां पे आप समझोगे फिर कि क्लास के डिटेल डिटेलीकरण का क्या फायदा है, डिटेलीकरण। चलो यहाँ पे सरल से जटिल हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि सहज क्रियाएं पहले बच्चा करता है, उसके बाद वो क्या करता है, धीरे धीरे जटिल क्रियाएं करना शुरू करता है। जैसे पहले हमने देखा था, कल ही पढ़ा था हम लोगों ने एप्लीकेशन पे कि बच्चे को पेन पकड़ाओ तो पहले ऐसे नहीं, दो उंगलियों से नहीं पकड़ेगा, पूरे बच्चा ऐसे हाथ से पकड़ना स्टार्ट करता है, सहज क्रिया करता है। उसके बाद धीरे धीरे जब उसकी परिपक्वता आ जाती है, उसकी आईज मैच्योर हो जाती है, फिंगर्स मैच्योर हो जाते हैं, स्मॉल ऑर्गन्स मैच्योर हो जाएंगे, देन वो उसको पकड़ना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इसलिए सहज से कठिन की ओर यहाँ पे राइट आंसर होगा। मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? बाल्यावस्था का, बाल्यावस्था से यौवन अवस्था का, गर्भावस्था से वृद्धावस्था या फिर प्रौढ़ावस्था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये क्वेश्चंस इसको आज भी हमने सुबह 10 बजे एप्लीकेशन पे, क्योंकि आपको पता है कि ऐप पे हम लोग आज सुबह 10 AM भी क्लास लिए हैं और शाम को 5 PM भी क्लास होगी एप्लीकेशन पे। हमारी कोशिश है कि आपके एग्जाम तक जल्दी से जल्दी सारी चीजें करवा दी जाए और क्वेश्चन इस फॉर्म में आप करते रहोगे, ठीक है। तो 2 से 3 क्लासेस आपको मिलते रहेंगी, जरूरी नहीं डेली, डेली तो 2 क्लास रहेगी ही आपकी, बाकी एक क्लास जब भी एक्स्ट्रा टाइम होगा तो उसको मैं करा दूंगी। मानव विकास की बात करें, बाल्यावस्था नहीं होगा, बाल्यावस्था से यौवन अवस्था नहीं होगा, गर्भावस्था से वृद्धावस्था। अब यहाँ पर देखो बाल्यावस्था की बात है ना, मानव विकास गर्भावस्था से वृद्धावस्था इसका राइट हो जाएगा। यहीं पे अगर बालक न लिख के मानव न लिख के बाल्य बालक का विकास पूछता, बालक का विकास या बाल विकास पूछता, बालक का विकास पूछता, ठीक है, तो आप क्या करते कि बालक का विकास गर्भ से लेकर कहा कब तक होता है, किशोरावस्था तक चलता है, किशोरावस्था तक ये होता है जिसको हम बाल्यावस्था कहते हैं। लेकिन यहाँ पर गर्भावस्था से लेकर के क्या होगा, वृद्धावस्था तक में या फिर डेथ तक भी अगर ऑप्शन हो तो आप कर सकते हो, राइट आंसर हो जाएगा मानव विकास होता है, ठीक है। एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से चाइल्ड डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन डेवलपमेंट नहीं, ठीक है, क्योंकि किशोरावस्था तक में माना जाता है कि बच्चा को जो नॉलेज एक्वायर करना चाहिए वो कर चुका होता है उस स्टेज में। विकासात्मक कार्य किसके द्वारा किए गए हैं? हैवीरॉड्स के द्वारा, गिलफोर्ड के द्वारा, पियाजे के द्वारा, पावलाव के द्वारा। गलत मत करना, पियाजे है इसका मतलब ये नहीं कि हर पियाजे विकासात्मक से संबंधित होंगे, ठीक है। संज्ञानात्मक विकास किसने दिया है? पियाजे ने दिया है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी, ठीक है। गिलफोर्ड हैवी हैवरा हर्स्ट के बारे में सुना होगा। हैवरा हर्स्ट इसके राइट आंसर हो जाएंगे। इनका मानना था विकासात्मक कार्य के बारे में कि हर एक इंसान का, हर एक बच्चे का विकासात्मक कार्य होता है और एक समय पर वो शुरू होता है और फिर से एक ड्यूरेशन के बाद वो स्टॉप हो जाता है। तो ये बात कि निश्चित समय से शुरू होना और एक समय के बाद उसका खत्म हो जाना, वही क्या होता है, विकासात्मक कार्य कहलाता है। और ये बात हैवरा हर्स्ट के द्वारा कहा गया है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। नवजात शिशु में कौन सी इंद्रियों का विकास सबसे कम या ना के बराबर होती है? आंसर करेंगे सभी लोग, चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। अब यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट आपको समझना होगा। जैसे हमने बोला कि बीच बीच में हम लोग कुछ कीवर्ड्स को समझते रहेंगे। यहाँ पर दो चीजें इंपॉर्टेंट है कि पहली चीज तो इंद्रियां होती क्या है। आपकी इंद्रियां यानी कि सेंसेस, सेंसेस ह्यूमन बॉडी में फाइव सेंसेस होती हैं। कान जिससे सुन सकते हो, दूसरा आपका नोज जिससे आप स्मेल कर सकते हो, तीसरा होता है आईज जिससे आप देख सकते हो, चौथा होता है टंग जिससे आप कोई भी टेस्ट ले सकते हो, फाइव होता है आपका स्किन जिससे आप टच करके ठंडा गर्म का अंदाजा लगा सकते हो। यानी ये पांचों सेंसेस जितना ज्यादा एनरोल्ड होंगे आपके टीचिंग में, आपके पढ़ने में या किसी भी कार्य को करने में, वो कार्य आप उतना ज्यादा सीख पाओगे, उतनी जल्दी से सीख पाओगे। अगर सिर्फ आप देखते हो तो उससे कम सीखोगे, देखने के साथ सुनते हो ज्यादा सीखोगे, देखने के साथ सुनने के साथ महसूस करते हो, फील करते हो और ज्यादा सीखोगे। लेकिन देखने सुनने बोलते भी हो और महसूस करते हो तो और ज्यादा सीखोगे। तो मैक्सिमम इंद्रियों का प्रयोग मैक्सिमम नॉलेज को एक्वायर करने में पार्टिसिपेट करता है, ये बात याद रखिएगा। फिलहाल बच्चा जब जन्म लेता है तो उसमें सूंघने की क्षमता जो होती है वो कम या ना के बराबर होती है, ठीक है। तो सूंघना बाकी सब तो सेंसेस होता है, लेकिन वो सूंघने वाली प्रवृत्ति जन्म लेने वाले बच्चे में नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट आते हैं, यौनावस्था या किशोरावस्था को कितने भागों में बांटा गया है? आंसर करेंगे। यौवन अवस्था, किशोरावस्था बारह से अठारह साल का आयु, ठीक है, किसमें बांटा गया है? आंसर कर देंगे सभी लोग। Neha ji very good afternoon, सभी बच्चों को वेरी गुड आफ्टरनून, ठीक है। सभी लोग लाइक शेयर करते रहिए और सेशन पसंद आता है तो अपने कमेंट्स भी इसमें आंसर्स मेंशन करते रहिए, ठीक है। जरूरी है आंसर मेंशन करना, जितने लोग देख रहे हो सभी लोग आंसर करो जल्दी जल्दी से। किशोरावस्था को कितने भागों में बांटा गया है? आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ का एक्सप्लेन भी देख लोगे आप लोग, दो भागों में बांटा गया है। बात करते हैं कौन कौन से, तो आरंभिक किशोरावस्था, प्रारंभिक किशोरावस्था को तेरह से सोलह की अवस्था में बांटा गया। कई जगह आपको कह सकते हो बारह से सोलह भी मिलेगा, कंफ्यूज नहीं होना है, सिक्सटीन आपका लास्ट वाला होगा। उत्तर किशोरावस्था को आपको यहाँ पर बांटा गया है सत्रह से अठारह, कई जगह पे सिक्सटीन टू एटीन भी राइट माना गया है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। अलग अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग अलग अपनी अवधारणा दी है, लेकिन सामान्य तौर पे तेरह से सोलह और सत्रह से अठारह को माना जाता है किशोरावस्था या यौवन अवस्था के रूप में इसको समझा जाता है। आगे बढ़ेंगे, विकास का तात्पर्य क्या है? गुणात्मक परिवर्तन से, अभी अभी हमने डिस्कस भी किया था, परि, परिमाणात्मक परिवर्तन से, गुणात्मक तथा परिणात्मक परिवर्तन से उपयुक्त में से कोई नहीं। हमने बात की अभी अभी कि जब भी विकास शब्द की बात की जाए विकास शब्द की बात आए तो अगर सिर्फ विकास लिखा है तो ये क्या होगा, गुणात्मक होगा प्लस क्या होगा, मात्रात्मक होगा, ठीक है, मात्रात्मक होगा। और मात्रात्मक को ही प्लस मात्रात्मक, और मात्रात्मक को ही आप कभी कई बार परिमाणात्मक के नाम से भी जानते हो, है ना। तो गुणात्मक और परिमाणात्मक यहाँ पर राइट हो जाएगा। लेकिन यहीं पर अगर आपसे पूछा जाए कि शारीरिक विकास कैसा होगा, शारीरिक विकास क्या है, तो आपका आंसर क्या होगा? शारीरिक विकास पूछा जाए तो गुणात्मक तो ठीक है, तो गुणात्मक के साथ साथ क्या हो जाएगा, मात्रात्मक होगा। याद रखना पहले मात्रात्मक है और फिर गुणात्मक है, अगर ऐसे ऑप्शन आ जाएगा तो ये गलत हो जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर सिर्फ पूछा जाए कि वृद्धि क्या है, अगर केवल वृद्धि आ जाए शब्द तो आप कहोगे ये सिर्फ और सिर्फ मात्रात्मक होती है, ये हम सिर्फ इसको मेजर कर सकते हैं कितना इंच, कितना सेंटीमीटर, कितने प्रतिशत इंक्रीजमेंट हुआ है, ठीक है जी, बिल्कुल मात्रात्मक। तो ये सारी चीजें याद हो गई होंगी। राइट आंसर यहाँ पे आपने देख ही लिया था, है ना, गुणात्मक तथा परिणात्मक यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? अब सोचोगे परिमाणात्मक क्यों होगा, ये भी तो दिमाग में आ रहा होगा ना, गुणात्मक तो ठीक है, विकास होता है, परि, परि, परिणामात्मक क्यों होता है, परिमाणात्मक क्यों होता है? तो इसमें एक चीज समझ लेना आप लोग कि गुणात्मक हो गया मतलब कि देखो वृद्धि विकास क्या है ना, एक लार्ज टर्म्स है, एक बड़ा टर्म्स है, यानी कि डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। इसमें आपके बहुत सारे डेवलपमेंट टास्क होते हैं ना, वृद्धि जो होती है, ग्रोथ जो होता है, इनरोल्ड होता है। जैसे फिजिकल ग्रोथ हो गया, मेंटल ग्रोथ हो गया, ठीक है, फिजिकल ग्रोथ हो गया, मेंटल हो गया, कॉग्निटिव हो गया, सोशल ग्रोथ हो गया, लैंग्वेज ग्रोथ हो गया, और सभी ग्रोथ को मिलाकर और सभी ग्रोथ एक दूसरे से रिकनेक्टेड होते हैं। ऐसा नहीं कि मेंटल डेवलपमेंट हो रहा है तो फिजिकल नहीं होगा, फिजिकल हो रहा है तो मेंटल नहीं होगा, एक दूसरे से कहीं ना कहीं ये कनेक्टेड होते हैं। तो आप इस तरीके से इसको एक दूसरे से कनेक्टेड आप बना सकते हो, ठीक है। तो इन सभी ग्रोथ को ही समराइज करके हम क्या करते हैं, विकास के रूप में परिभाषित करते हैं। लेकिन जब विकास आता है तो पहले गुणात्मक होता है, और क्योंकि ये गुणात्मक बना कैसे, कई सारी मात्राओं को समेट कर तब तो गुणा हुआ है, तो इसलिए इसके बाद क्या हो जाता है, मात्रात्मक भी इसको हम समझते हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 17। विकास की उत्पत्ति होती है किससे होती है? परिपक्वता और बुद्धि की परस्पर क्रिया से, प्रशिक्षण और अभ्यास की परस्पर क्रिया से, परिपक्वता और अधिगम की परस्पर क्रिया से, या प्रशिक्षण और अधिगम की परस्पर क्रिया से। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर?
हाँ जी बिल्कुल मात्रात्मक, सभी लोग सही आंसर कर रहे हो, बहुत बढ़िया। चलिए आंसर कर देंगे क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर क्या होगा। विकास की उत्पत्ति होती है, विकास क्या होता है? अभी तो हमने देख लिया कि गुणात्मक है, मात्रात्मक है, डन, लेकिन होता क्या है, ये बनता कैसे, मिलता कैसे है हमें विकास? परिपक्वता और बुद्धि के परस्पर क्रिया से, या प्रशिक्षण और अभ्यास की प्रक्रिया से, परिपक्वता और अधिगम की परस्पर क्रिया से, या फिर प्रशिक्षण और अधिगम की परस्पर क्रिया से। बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, मतलब सब लगेगा कि सही हो जाएगा, सही हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि परिपक्वता और अधिगम की परस्पर क्रिया से। ठीक है, परस्पर क्रिया से परिपक्वता। हमारी आईज अगर मैच्योर होगी पढ़ने के लिए, एक बच्चा छोटा होता है वो नहीं सीख पाता, क्यों? क्योंकि वो डिस्ट्रैक्ट होते रहता है। जैसे जैसे बड़ा होता है उसकी मैच्योरिटी लेवल क्या होती है, डेवलप्ड हो जाती है। जब फोकस होगी, हमारी आईज मैच्योर होगी, तभी हम किसी ऑब्जेक्ट पे, सिंगल ऑब्जेक्ट पे हम कॉन्सेंट्रेट कर पाएंगे, और जब हम कॉन्सेंट्रेट कर पाएंगे तभी हम चीजों को सीख पाएंगे। ठीक है, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, परिपक्वता जरूरी होता है तभी हम अधिगम कर पाते हैं, या अधिगम के लिए परिपक्व होना, मैच्योर होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट आएंगे 18 पे, जिन स्कूलों में सामान्य बच्चों के साथ विकासात्मक चुनौतियों वाले बच्चे का दाखिला दिया जाता है उन्हें किस रूप में जानते हैं? एक स्कूल है जहां पे सामान्य बच्चे भी पढ़ रहे हैं और वहां पे विशिष्ट बालक भी पढ़ रहे हैं, यानी कि उनको अगर किसी आ, कह सकते हो कि विशिष्ट बालक में आप जानते हो सभी आ, जो सामान्य नहीं है वो विशिष्ट बालक के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब विकलांग और ये सब शब्दावली यूज नहीं किया जाता, इसलिए कभी भी आप आंसर राइटिंग में भी नहीं करेंगे ऐसी चीजों का यूज। इसलिए विशिष्ट बालक को हम यहाँ पे बताते हैं, और विशिष्ट बालक और जब सामान्य बालक दोनों एक सिंगल स्कूल में एक साथ मिलकर पढ़ेंगे उसको हम विशेष नहीं, विशेष स्कूल स्पेसिफिक उन्हीं के लिए बनाया जाता है जो विशेष रूप से, जैसे सारे बच्चे एक जैसे एक जैसे डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं, उनके लिए ये होता है विशिष्ट विशिष्ट स्कूल। संपूर्ण स्कूल के रूप में हम इसको जानते हैं। संसाधन स्कूल नहीं कहलाएगा, विशिष्ट नहीं कहलाएगा, पूर्व प्राथमिक स्कूल भी नहीं कहलाएगा। राइट आंसर हो जाएगा संपूर्ण स्कूल के रूप में जानते हैं, जहां पर कोई भेदभाव नहीं होता है, उनको स्पेसिफिक अलग से ट्रीट कर सकते हो आप उनके अच्छाई के लिए, लेकिन कोई भी ऐसा बात, कोई भी ऐसी चीजें उनको अफेक्ट करे ऐसी बातें आप वहां पे नहीं करते हो। नेक्स्ट आते हैं, बाल विकास का अध्ययन किया जाता है, कैसे किया जाता है? गर्भावस्था से वृद्धावस्था तक, गर्भावस्था से किशोरा तक, प्रौढ़ा तक, या फिर जन्म से वृद्धावस्था तक। आंसर क्या हो जाएगा इसका राइट? इसका सही आंसर हो जाएगा कि इसका जो हम जिक्र करते हैं, जैसे हमने बात की ना बाल विकास, और इससे पहले हमने ह्यूमन डेवलपमेंट की बात की थी, वहां पर क्या था, गर्भावस्था से लेके प्रौढ़, प्रौढ़ा नहीं वृद्धावस्था तक या फिर मृत्यु तक की जाती है, या यहाँ पर हम क्या बात करेंगे, किशोरावस्था तक की जाती है, क्योंकि बाल विकास की बात की जा रही है, न कि मानव विकास की बात की जा रही है। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया।
ठीक है, दिव्या शर्मा जी, कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगी कब होगा। अभी अफवाहों में मत पड़िए, अभी पढ़ने पे कॉन्सेंट्रेट करिए आप लोग। ये टाइम है कि सभी को लग रहा है कि एग्जाम होगा नहीं होगा, तो सब लोग ऐसे ठंडे पड़ गए हैं, ठंडे बस्ते में डाल दिए बस्ते को अपने। लेकिन यही टाइम है कि जब सब लोग शिथिल मोड में हो तो आप एक्टिव मोड में रहे, अपनी पढ़ाई करते रहिए। एग्जाम जब होना होगा होगा ही, हमारे आपके कहने से नहीं होगा, जब कमीशन चाहेगा तभी होगा। और जब ऑफिशियल नोटिस कोई आएगा तो मैं आपके साथ मिलूंगी इसी यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। बालक के विकास में सहायक है माता पिता, विद्यालय, समाज, उपयुक्त सभी। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बालक के विकास में उपयुक्त सभी के सभी यहाँ पर शामिल होते हैं, क्योंकि उनका माता पिता तो इम्पोर्टेंट है ही, क्योंकि बच्चा वहीं से ग्रोथ होना स्टार्ट करता है। विद्यालय भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद जो सेकेंड उसका समाज होता है विद्यालय होता है, और उसके बाद समाज भी इम्पोर्टेंट है जिस वातावरण में बच्चा रह रहा होता है। ये दोनों का इंपॉर्टेंट रोल होता है एनवायरमेंट में। यही एनवायरमेंट होते हैं, ईवीएस हमने कर दिया, एनवायरमेंट होते हैं जो कि घर के बाहर मिल रहे होते हैं, इसी में बच्चा जो कुछ भी सीख पाता है, यानी कि अच्छा समाज दोगे अच्छा सीखेगा, पीयर ग्रुप्स अच्छे होंगे बच्चा उनके अकॉर्डिंग सीखेगा, और माता पिता जैसे उसका ट्रीट करेंगे, जैसे व्यवहार करेंगे, वैसे बच्चा सीखने लगता है। तो सभी के सभी उसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट है, बच्चे का दांत निकलना प्रारंभ होता है एक महीने में, तीन महीने में, सिक्स मंथ में या फिर टेन मंथ में। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ध्यान रखना, अपवाद हो सकता है। ऐसे एक बार मैं ऑफलाइन में पढ़ा रही थी, कोई स्टूडेंट थी फीमेल, तो उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे का दांत तो पहले निकल गया था, चार महीने में भी निकल गया था, छह में। तो इस तरीके से कुछ अपवाद हो सकते हैं, जरूरी नहीं कि सब कुछ एक जैसा हो, लेकिन एक सामान्यता की बात की जाती है तो उसको ध्यान में रख के आंसर करना है। चलिए आंसर करेंगे सभी लोग। नेक्स्ट का राइट आंसर क्या होगा? सिक्स मंथ यहाँ पे सही होगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे राइट आंसर हो जाए सिक्स मंथ, ठीक है, छह महीने में यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इक्कीस का सी, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पे। विकास के क्रम में सबसे पहले क्या आता है? धड़, सिर, पैर, गर्दन। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ugc net का क्वेश्चन है, सीक्वेंस मैच द फॉलोइंग में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे सीक्वेंस अरेंज करने के लिए पूछा गया था, लेकिन सिंपली आपको पता होना चाहिए कि विकास के क्रम में सबसे पहले आपने देखा था कि जब जैगोट का निर्माण हुआ था और उसके बाद धीरे धीरे हमने देखा था कि जब बच्चा एक महीने का था गर्भ में, तो उसका सिर्फ हमें सर पता चल रहा था और गर्दन, कान काफी सर से नीचे था, गर्दन और शरीर बहुत छोटा सा था। कुछ इस तरीके से प्रक्रिया आपको दिखाई दे रही देती है शुरू में। ये इसका धड़ होता है और ये पूरा सर होता है। जैसे जैसे फिर वो बड़ा होता है, यानी दो महीने में आते आते बच्चे का पूरा स्ट्रक्चर डेवलप हो जाता है, शरीर का पूरे ऑर्गन्स यानी जो भी नाक, कान, आंख, मुंह, दो महीने तक आते आते बच्चे का डेवलप हो जाता है। दो महीने से यानी तीसरे मंथ से लेके नौवें महीने तक उसी डेवलपमेंट जो संरचनात्मक विकास हुआ होता है उसी का पूर्ण विकास होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से बच्चे का सबसे पहले जो होता है वो यहाँ पर सिर का विकास होगा और इसका सीक्वेंस आप ध्यान रखेंगे। विकास के क्रम में सबसे पहले सिर होता है, सर, फिर उसका फेस का विकास होता है, फिर गर्दन होगा और उसके बाद धड़ यानी पूरी बॉडी, और लास्ट में आता है आपका पैर। तो ये क्रम भी आपको याद रखना है जो आपसे नेट के एग्जाम में पूछा गया है इस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। चलिए, नवजात शिशु के लिए उपयोगी वस्त्र होने चाहिए। कौन से वस्त्र उपयोगी होने चाहिए? नए सूती तथा मांड लगे हुए, मांड यानी स्टार्च लगे हुए वस्त्र होने चाहिए, या दूसरा ऑप्शन है आपके पास पुराने सूती तथा कोमल वस्त्र होने चाहिए, या फिर तीसरा है आपके पास कृत्रिम वस्त्र होने चाहिए, कृत्रिम मतलब आर्टिफिशियल फाइबर से बने हुए वस्त्र, या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 23। सही जवाब क्या होगा? यहाँ पर क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर पुराने सूती तथा कोमल वस्त्र होने चाहिए, ठीक है। बी ऑप्शन सभी का राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। चलिए, कविता जी, अंजू, उषा, चांदनी सिंह, चंदन सिंह, मधु कुमारी, राहुल जी, प्रियंका, मधु, चलिए सभी का बहुत बढ़िया, सभी लोग बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो। नेक्स्ट है नवजात शिशु के लिए उपयोगी वस्त्र होने चाहिए। अच्छा ये दो बार हो गया है क्या? कोई बात नहीं, I think ये दो बार हो गया क्वेश्चन। चलो आगे बढ़ जाते हैं, एक को हम यहाँ पर रिप्लेस करके कोई दूसरा क्वेश्चन ऐड कर देंगे, ठीक है। एप्लीकेशन वाले बच्चे यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन देख पाएंगे आधे एक घंटे बाद। विकास में होने वाले परिवर्तन होते हैं विनाशात्मक, रचनात्मक, शारीरिक या मानसिक। कौन से परिवर्तन होते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ध्यान रखिएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना होता है, ठीक है। विकास में क्या होगा कि जब हम क्या करते हैं, हम कुछ सीख रहे होते हैं। सपोज एक एग्जांपल ले लो कि मान लो आपने पहले क ख ग सीखा, ए बी सी सीखा, कुछ भी, उसके बाद क्या हो गया कि आपने ए फॉर एप्पल बनाना सीख लिया या एप्पल बोलना सीख लिया या कोई भी एक नई टर्मिनोलॉजी सीख ली। सपोज आपने विकास का डेफिनेशन इससे पहले भी पढ़ा होगा, आज भी आपने कुछ चीजें सीखी होगी, हो सकता है कुछ नई हो कुछ पुरानी हो। तो जब आपके पास अगर ये नॉलेज नहीं होगा तो टोटली आप एक्वायर करते हो, डेवलपमेंट हो रहा है, विकास हो रहा है। दूसरा, अगर आपने कुछ नई चीजें सीखी और हो सकता है मेरे सिखाने या आपके पहले से सीखे होने दोनों के मिक्सअप के बाद एक तीसरा भी आपके पास निष्कर्ष निकल सकता है कि ओ मैं मुझे तो ये पता था और आज मैंने ये सीखा, अब इसका मतलब ये नहीं ये होता है। तीसरी चीजें आई ना, कॉन्सेप्ट आई, इसका मतलब है कि कोई ना कोई संरचनात्मक डेवलपमेंट होगा, यहाँ पे रचनात्मक विकास होने लगता है। विकास क्या है? एक रचनात्मक प्रवृत्ति है और विनाशात्मक रचनात्मक होगा तो भी वो सही हो सकता है। जरूरी नहीं कि विनाश होने के बाद ही रचना हो, रचना ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। हरलॉक के अनुसार विकास का अर्थ क्या है? आंसर करेंगे सभी लोग। हरलॉक के अनुसार विकास का अर्थ क्या होता है? गुणात्मक परिवर्तन, मात्रात्मक परिवर्तन, गुणात्मक तथा मात्रात्मक, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं।
ये हरलॉक महोदय के अनुसार पूछा गया है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। डेवलपमेंट अलग था, अब हरलॉक के अनुसार डेवलपमेंट को पूछा जा रहा है, आंसर आपको करना है, फटाफट से कर देंगे सभी लोग। 26 टोटल हम 30 क्वेश्चन है डिस्कस करेंगे यहाँ पे इस टॉपिक से, और इसके बाद एप्लीकेशन पे ये 30 टॉपिक तो आपके पीवाईक्यू और नए क्वेश्चन दोनों मिलाकर हो गए। इसके बाद अभी 20 क्वेश्चन और इस, इसी टॉपिक से रिलेटेड ऐड किए जाएंगे, वो ऐप वाले बच्चे देख पाएंगे टॉपिक के साथ ही, और वो 20 टॉपिक होंगे जिससे आप ये 50 टॉपिक फटाफट से कर लोगे ना एग्जाम में जाने से पहले, आपका एक टॉपिक बढ़िया से तैयार हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप पढ़ रहे हो हमारे साथ। चलिए, तो गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन होता है हरलॉक के अनुसार भी, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इन्हीं की बात, ठीक है ना, राइट आंसर हो जाएगा इन्हीं की बात। नेक्स्ट है, शिशुओं की क्रीपर आयु कब से कब तक होती है? बहुत कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, कई सारे बच्चों ने मैसेज भी करा है मुझे एक दो महीना पहले कि क्रीपर का मतलब क्या होता है। क्रीपर एज बुक में तो पीजीटी के एग्जाम में 4 मंथ दे रखा है, तो क्या होगा एग्जैक्टली क्या होता है इस चीज को हम लोग यहाँ पर समझेंगे। देखो क्रीपर क्या होता है ना, क्रीपर की अगर हम बात कर लें, क्रीपर, क्रीपर का एज जो होता है, ये क्रीपर का मतलब पहले समझ लो। क्रीपर का मतलब होता है रेंगना, रेंगना या खिसकना, कई सारे शब्द हम लिख दे रहे हैं जिसको जो समझना होगा, खिसकना, एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। अब इसका आंसर आप लोग खुद ही कर लोगे, दूसरे स्थान तक जाना, ठीक है, मूव करना, मूव करना, ठीक है, मोमेंट करना, मोमेंट या बॉडी मूवमेंट, बॉडी मूवमेंट करना, ठीक है, ये सब मतलब होता है क्रीपर का। एक बच्चा है जो खिसक रहा होता है, मतलब अपने हाथ को ऐसे बेड पे उसको पेट के बल लिटा दो और उसके सामने कोई ऑब्जेक्ट दे दो, यानी उत्तेजक दे दो, स्टिमुलस दे दो, बच्चा रिस्पॉन्स करना स्टार्ट कर देगा। उसको पकड़ने के लिए हाथ पैर ऐसे जाएगा, पेट के बल खिसकेगा, है ना, इस तरीके से एक्टिविटी करता है, इसी को हम कहते हैं क्रीपर एज, ठीक है। यहाँ पर बकैया चलना नहीं होता, चार पैर पे चलना नहीं, इसके बाद चार पैर पे चलने की प्रक्रिया बच्चा शुरू करता है, लेकिन ये क्रीपर है जिसमें पेट का सहारा लेकर हाथों से बच्चा आगे की तरफ बढ़ना शुरू करता है। अब ये देखो 8 से 9 माह में तो नहीं होगा ना, इसमें तो 9 महीने में चलना स्टार्ट हो जाता है बच्चा, 9 महीने में काफी बच्चे चलना शुरू कर देते हैं। 2 से 4 माह और यहाँ पर है जन्म से 4 माह, दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है आपके पास। ये भी नहीं होगा, वर्ष तो बहुत बड़ा हो गया, चल रहा है बच्चा, कूद टहल रहा है, ये दोनों में कंफ्यूजन होगा। अब इस कंफ्यूजन को सोल्यूशन कैसे मिलेगा? 0 से 4 माह में, 0 माह में, 0 से 1 माह में बच्चा कोई भी एक्टिविटी वैसा नहीं कर रहा होता है, सिर्फ हाथ पैर को हिला डुला सकता है, ठीक है, 1 माह की अवस्था में।
वो भी बहुत ही मिनिमम। तो यहाँ पर बच्चे का मूवमेंट ज्यादा नहीं होता है, यहाँ पर स्टिमुलस भी दिखाओगे तो बच्चा बहुत ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं करेगा, लेकिन दो से चार माह में थोड़ा सा बच्चे में चंचलता, थोड़ा सा खिसकने वाला चार महीने तक आते आते स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जो राइट आंसर होगा वो होगा दो से चार महीना। इन सभी क्रीपर का मतलब आपको पता होना चाहिए। चार माह में आते आते बच्चा क्या करने लगते हैं, थोड़ा बहुत खिसकना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये चीजें याद रखना है। पेट के बल लिटाओगे, आप देखे होगे कि चार महीने में बच्चे हैं तो बेड पे लिटाते हो, खिसकते खिसकते गिर जाता है, तो वो क्यों? क्योंकि वो खिसक रहा होता है, यही क्रीपर एज कहलाती है। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 28, धीमी विकास करने वाले बच्चे की पहचान है। अगर कोई बच्चा धीमा गति से विकास कर रहा है तो उसका पहचान हम कैसे करेंगे? उसका पहचान क्या, हम भावनात्मक व्यवहार में देरी, इसका मतलब होता है अगर कोई धीमी गति से विकास कर रहा है, होता है ना कोई कई बच्चे जैसे घर में ही होता है, मैं अपना एग्जांपल दूं, ये मत सोचना तारीफ कर रही हूँ, बट कह भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कि अभी मेरी बहन सुनेगी ना तो सुनाएगी। मेरी मम्मी बोलती है कि नाइन मंथ में हम लोग चलना स्टार्ट, मैं चलना स्टार्ट कर दी थी और मेरी बहन डेढ़ साल पे चलना स्टार्ट की थी, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ, धीमे विकास हुआ, लेकिन वो मेरे से ज्यादा दिमाग में तेज है, मतलब उसका दिमाग ज्यादा चलता है, मेरा कम चलता है उसकी अपेक्षाकृत। तो जरूरी नहीं कि अगर कोई बच्चा धीमी गति से विकास कर रहा है तो वो उसका आगे चल के भी वैसे ही डेवलपमेंट हो, वो तेज हो सकता है। ये लाइन सिर्फ खुश करने के लिए था, ठीक है, बट ये सच्चाई है। क्लियर। भावनात्मक व्यवहार में देरी हो सकती है, सामाजिक व्यवहार में देरी ऐसा होगा क्या? नहीं होगा। अभी अभी हमने बताया ना कि दिमाग मेरे से उसका ज्यादा चलता है, लेकिन ये सब चीजें नहीं होती। ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बच्चा धीमी गति से विकास कर रहा है तो वो समाज से कट ऑफ कर लेगा या कनेक्ट नहीं होगा। बहुत ऐसे इंटेलिजेंट पर्सन को आप जानते होंगे जो सोशली बहुत कम इंटरेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो ये गति एवं कुशलता में देरी ये हो सकता है, राइट आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि उसकी गति और कुशलता में देरी हो सकती है। यहाँ पर बोलने में देरी, ये जरूरी नहीं कि बोलने में भी देरी होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं नेक्स्ट 29 नंबर क्वेश्चन पे। तीन किलोग्राम भार वाले नवजात मानव मानव शिशु, मनुष्य के शिशु की बात की जा रही है, चमगादड़ और ऊंट के शिशु की बात नहीं, का भार लगभग दो गुना हो जाता है कब? अब अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको चूज करना है। बेसिकली अगर हम बात करें ना तो बच्चे का सामान्य भार जब होता है, सामान्य वजन जो होता है, ठीक है, आज ही हम लोगों ने पढ़ा भी होगा इसको, वो 2.5 केजी होता है जनरल कंडीशन में। लेकिन अगर 2.5 से लेकर 3 केजी, 3.2 केजी तक है, तीन, तीन किलो 200 ग्राम तक है, तो इसको हम सामान्य रूप में या अच्छा ही मानते हैं, बुरा नहीं मानते हैं। अगर 2.5 से कम है तो इसको हम कुपोषित के रूप में, कुपोषित के रूप में जानेंगे अगर बच्चा ढाई केजी से कम का पैदा हुआ है तो।
लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है कि तीन किलोग्राम भार वाले बच्चे का दोगुना हो जाता है कब? बेसिकली होता चार महीने में है, लेकिन इस ऑप्शन में आप देखोगे चार महीना नहीं दे रखा है, इसलिए आंसर हो जाएगा क्या, तीन महीने में ये हो जाता है। बी नहीं होगा भाई, छह माह में नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तीन माह, तीन माह में बच्चे का भार वैसे होता फोर माह में है, आज ही हम लोग सुबह सुबह पढ़े हैं, ठीक है। चार माह में बच्चा अपने भार का दोगुना हो जाता है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नहीं है और क्वेश्चन में ऑलरेडी तीन केजी लिखा है, यानी कि जन्म लेने वाले बच्चे से थोड़ा ज्यादा है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स नहीं होगा, यहाँ पर ए आंसर हो जाएगा। सभी लोग बोल रहे हैं बी बी बी, बी नहीं होगा बच्चे, एक बार आप कॉपी मतलब इसको रियल बुक से आप चीजें पढ़ना आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, हरलॉक महोदय ने बालक की अवस्थाओं को कितनी भागों में वर्गीकृत किया है? क्योंकि हरलॉक महोदय ने कहा था कि यहाँ पर जो बच्चा जन्म लेता है, यानी कि जब उसके विकास के क्रम देखते हैं तो उसको फाइव डिवाइड कर देते हैं पांच भागों में, ठीक है। Vidyavati ji A is correct answer, A ही इसका राइट आंसर होगा, आप लोग कंफ्यूज ना हो, बी इसका राइट आंसर नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ना, बेसिकली होता है चार महीने है, ठीक है, चार महीने में बच्चा डबल हो जाता है। लेकिन आप देखोगे, अब देखो अलग अलग बुक में मैं भी मान भी लिया होगा छह महीने भी, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी कभी ये भी रहता है, जैसे तीन महीना दे रखा है, तीन माह, इसी क्वेश्चन पे ही हम आ जाते हैं, ठीक है, यहाँ पर आ जाते हैं क्वेश्चन पे ही। तो इसमें क्या दिया है कि बच्चा देखो दो टू पॉइंट फाइव के जी का जन्म लेता है, हमने माना कि टू पॉइंट फाइव के जी का है, लेकिन यहाँ पे दिया है तीन किलो, मतलब कि वो जन्म से थोड़ा ज्यादा टाइम हो गया है, ठीक है, यानी तीन केजी का है तो हमने मान लिया कि बच्चा एक महीने का होगा, ठीक है, अगर मान लेते हैं कि फिफ्टीन डेज से लेके एक महीने का हो सकता है, एक मंथ का हो सकता है। बेसिकली अगर 2.5 केजी का है तो बच्चा डबल कब होगा, दोगुना हो जाता है चार महीने में, चार माह में, ठीक है। अब चार माह में दोगुना होता है और यहाँ पर नियरेस्ट ऑप्शन आपके पास है तीन और छह, चार से आगे बढ़ भी सकते हो, छह भी हो सकता है और तीन भी हो सकता है, लेकिन बेसिकली जो आंसर माना गया है वो तीन ही माना गया है, तीन माह में बड़ा होगा, ठीक है। और इसको मैंने दो तीन जगह से चेक भी किया तो यहाँ पे तीन ही इसका आंसर माना गया है, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हरलॉक महोदय ने बालक की अवस्थाओं को कितने भागों में बांटा है, फाइव में डिवाइड किया है, और ये पांच भाग कौन कौन से हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ये गर्भावस्था से, यानी कि जायगोटिक स्टेज से लेकर पूरे गर्भधारण तक की अवस्था पहला है, दूसरा है जन्म से लेकर चौदह दिन तक की अवस्था, तीसरा शैशवावस्था। देखो इसको इन्होंने ना हरलॉक ने नवजात अवस्था के रूप में वर्गीकृत किया है, जो दो सप्ताह का एज है।
तीसरा है शैशवावस्था चौदह दिन से लेकर दो वर्ष की अवस्था, और पांचवा चौथा है बाल्यावस्था दो से लेकर ग्यारह वर्ष तक, और यहाँ पे किशोरावस्था, याद रखना हरलॉक महोदय ने ग्यारह ही लिखा है, ग्यारह से इक्कीस वर्ष, ठीक है, ग्यारह से इक्कीस वर्ष की अवस्था इन्होंने माना है, बारह से नहीं है। जनरल वे में अगर देखा जाए डेवलपमेंट के स्टेजेस तो वो ग्यारह नहीं होते, बारह वर्ष से माना जाता है, लेकिन यहाँ पर हरलॉक ने ग्यारह से ही लेकर इक्कीस तक की अवस्था को मान रखा है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या लिख रहे हो, चौदह नंबर क्वेश्चन में भी आप गलत आंसर लगाए हैं, सूंघने की क्षमता नहीं होती है बच्चे में। हाँ बिल्कुल, हमने क्या लगाया था, मैंने तो वही बोला कि सेंसेस काम नहीं करते, जो सेंसेस होते हैं ना वो देख लेते हैं एक बार। चौदह नंबर क्वेश्चन, जो भी डाउट होगा आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हाँ मैंने यही बोला होगा कि बच्चा क्या करता है, सूंघ नहीं पाता है। अगर एक छोटा जन्मजात बच्चा है, मैंने कुछ और बताया था क्या, अगर कुछ और बताया होगा तो आप लोग करेक्ट कर लेना इसको। इसमें बच्चे के सूंघने की क्षमता क्या होती है, नहीं होती है। नवजात शिशु में कौन सी इंद्रिय का विकास सबसे कम या ना के समान होता है, वो सूंघने की क्षमता उसके में नहीं होती, क्योंकि बच्चा क्या कर रहा होता है ना कि अगर छोटा होगा तो उसके में ये जो सेंसेस है, अगर उसको कूड़े के पास भी रख दो ना तो वो कुछ हिलेगा डुलेगा नहीं, क्योंकि उसके में बहुत ही कम मात्रा में ये सेंसेस डेवलप हुआ रहता है, ठीक है। तो इसको आप करेक्ट कर लेना। फोर्टीन का डी होगा, राहुल सिंह जी कह रहे हैं फोर्टीन का डी, अच्छा सुनना लिखा है, ओहो आप सही कह रहे हो, मतलब मैंने बोला सही है, टिक गलत लगाया है, ठीक है, सूंघना सही बात है, थैंक यू जी सभी लोग। सुनना सूंघना डी है ऑप्शन, अरे ठीक है, इतने आप लोग समझदार हो, ठीक है, बताया तो मैंने वही है ना, सूंघना ही बताया है, ठीक है, तो इसको सही कर लो, सभी लोग सही कर लो, सुनना और सूंघना। देखो ऐसे कंफ्यूज जैसे मैं होगी ना, आप मत होना एग्जाम में, वहां आप लोग तो अभी मुझे करेक्ट कर दिए, वहां पर कमीशन सीधे क्रॉस कर देगा, ठीक है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जैसे अभी आपने ध्यान रखा तो इसको, हाँ बिल्कुल प्रियंका जी, सूंघना और सुनना, मैं कंफ्यूज हो गई थी, इसको सही कर लेना, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने बहुत अच्छे आंसर किए, सभी लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल पे जो बच्चे नहीं नए हैं और नहीं है नहीं नए हैं, और दूसरी चीज़ कि बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन भी मिलते रहेगा। जैसे एग्जाम डेट आएगा मैं आपके साथ यहाँ पर मिलूंगी और आपको एग्जाम डेट ऑफिशियल नोटिस के हिसाब से मैं बताऊंगी, फेक न्यूज़ नहीं। इस प्लेटफॉर्म पे सिर्फ आपको ऑफिशियल ऑथेंटिक न्यूज़ चीज़ें मिलती हैं, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। मिलते हैं आपसे शाम को पाँच बजे एप्लीकेशन पे। अभी के लिए इतना ही, thank you so much, bye bye, take care.